तमाम प्रिय दर्शकों को दीपावली की अग्रिम शुभकामनाएं। दीपावली आने वाली है और आप लोग तमाम प्रकार के अनेक शोध परिशोध के साथ आगे बढ़ रहे हैं। क्या हमें दीपावली कर, करना चाहिए, क्या इस बार महालक्ष्मी की कैसे कृपा हो सकती है, कैसे आप उन उपायों को करें, कुछ खास विशेष चीजों को करें, उसको लेकर के आप सब लोग जिज्ञासु हैं। तमाम प्रकार से मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि जब दीपावली या होली दोनों महत्वपूर्ण पर्व आते हैं, उसमें भी खासकर दीपावली जिसकी बहुत लंबे समय से प्रतीक्षा रहती है, बड़ा एक उल्लास हर्ष का माहौल रहता है, ऐसी स्थिति में दीपावली में क्या करना चाहिए। देखिए, मैं कुछ छोटा सा उपाय आपको बताने वाला हूं। जो उपाय आप करेंगे तो होली से पूर्व आप इस उपाय को कीजिए, महालक्ष्मी की आपके ऊपर अपार कृपा होगी। छोटा सा उपाय है। वैसे तो इसको जैसे ही करवा चौथ का पर्व आप देखते हैं, वैसे तो करवा चौथ का कोई बहुत ज्यादा शास्त्रीय कोई प्रमाण शास्त्रों में नहीं मिलता है, लेकिन लोक पर्व तो प्रसिद्धि के साथ सब लोग मनाते हैं, इसमें भी कोई दोहरा नहीं है। तो कार्तिक कृष्ण प्रतिपदा से ही लेकर के और जब तक आपका दीपावली जब तक पर्व नहीं मना लेते हम लोग, तब तक इस उपाय को करें तो बहुत अच्छा। लेकिन आप आज से भी इस पर्व इस उपाय को करते हैं तो बहुत आपको इसके अच्छे सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। देखिए, यहाँ पर दीपावली से पूर्व आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं तो कम से कम आप हफ्ते भर पहले से तो इस उपाय को कर ही सकते हैं। आप प्रत्येक दिन 3 दीपक जलाएं। आप मंदिर में तो नियमित दीपक जलाते ही हैं, घृत का दीपक है चाहे तेल का, जो भी आप जलाते हैं, ठीक है। तो आप एक मंदिर में दीपक जलाएं, दूसरा अपने घर में आप छत के ऊपर तुलसी जरूर रखें। छत नहीं है आपके पास, आप फ्लैट में रहते हैं, बालकनी में रखा हुआ है, तो वहां पर एक दीपक आप जरूर जलाएं। और दूसरा अपने द्वार के पास जरूर जलाएं। 3 दीपक आपको जलाने हैं। अगर आप गांव में रहते हैं, देहात में रहते हैं, पितृस्थान आपके हैं, वहां पर खेड़ा है, मंदिर है, तो एक दीपक वहां भी जला सकते हैं आप। कुल मिलाकर 3 दीपक तो आपको जलाने ही हैं। और चौथा जो दीपक अगर आप ग्रामीण अंचल में कहीं रहते हैं और आप करना चाहते हैं तो आप अपने खेड़े में, यानी जो क्षेत्रपाल का मंदिर होता है या गांव का जो मंदिर है, वहां पर एक दीपक जरूर जलाएं। ये 3 दीपक आप लगातार 3-4 दीपक जो मैं आपको बता रहा हूं, अगर घर परिवेश में रहते हैं, फ्लैट में रहते हैं, तो वहां पर तो 3 ही दीपक की व्यवस्था बन सकती है। तो आप ये नियमित दीपावली तक आप इन उपायों को करें, महालक्ष्मी की आपके ऊपर अपार कृपा होगी और निश्चित रूप से आप देखेंगे कि ये दीपावली का पर्व आपके लिए कुछ खास और स्पेशल लेकर के आएगा। महालक्ष्मी की उपासना आप करें। धनतेरस पर इस पर विशेष योग बन रहे हैं, मैं उसको लेकर जस्ट एक कार्यक्रम में चर्चा करूंगा और क्या धनतेरस में उपाय करें, क्या खरीद करके लेकर आएं, उस पर आपको शीघ्र जानकारी दूंगा। ऐसे ही तमाम अध्यात्म ज्योतिष के तमाम वास्तु के जो खास इंफॉर्मेटिव चर्चाएं होती हैं उसके लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। नए हैं, पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं फिर अगले और एक खास नए कार्यक्रम के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद।